I V M.
नमस्कार, मैं हूं shifamaitra और the smile India podcast में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे देश भर की ऐसी खबरें जो आपका जी खुश करते, वो बातें जो अखबारों और टीवी पे कम दिखती हैं पर जिनके बारे में जानना जरूरी है। कब तक बुरी खबरों से मूड बिगाड़ोगे? देखो देश में कितना कुछ अच्छा हो रहा है, कितने लोग ऐसा काम कर रहे हैं जिससे देश की उन्नति हो पाए। कौन कहाँ क्या गुल खिला रहा है, चलो बताती हूँ। दिल्ली के साकेत जिले से खबर आई है प्रतिमा देवी की, जो रोज चार सौ गली के कुत्तों का ध्यान रखती है। वो उन्हें खाना खिलाती है, जरूरत पड़ने पे डॉक्टर के पास ले जाती है और कुछ तो उसके साथ रहते भी हैं। अब हैरत की बात यह है कि प्रतिमा देवी खुद किसी आलीशान बंगले में नहीं रहती, वो तो कूड़े का काम करती है और दिन भर में मुश्किल से दो सौ रुपए बनाती है। लेकिन प्रतिमा का दिल धड़कता है इन बेजुबान जानवरों के लिए, तो वो अपने लिए खाना जुटा पाए या नहीं, इनके लिए बिस्किट जरूर लेकर आती है। कुछ साल पहले तक वो पास के गांव में रहती थी, जहां घर परिवार में रोज मारपीट होती थी। बच्चे छोटे थे तो प्रतिमा ने कुछ नहीं किया, लेकिन जैसे ही उन्होंने पढ़ाई खत्म की, इस महिला ने दिल्ली की ओर रुख किया। यहाँ वो अकेली थी और इन कुत्तों से उसकी दोस्ती हुई और वहीं से सिलसिला शुरू हुआ। अब आसपास के लोगों ने इनकी लगन देखकर मदद करनी शुरू की है। कोई पैसा देता है तो कोई दूध भेजता है। अब वो अपने कुत्तों को सुबह नाश्ता देती है और काम के बाद दो बार और खाना दे पाती है। प्रतिमा सिर्फ इतना चाहती है अब कि कोई संस्था उनकी मदद करे ताकि उनके जाने के बाद भी इन चार सौ कुत्तों का पालन पोषण चलता रहे। मुझे लगता है कि हम सब इस उदाहरण से कुछ सीख सकते हैं। अगर आपके आसपास कोई भी स्ट्रे कुत्ते, बिल्लियों या पक्षियों के लिए कुछ कर रहा है तो कम से कम उनकी आर्थिक मदद तो जरूर करें। चलिए अब नजर डालते हैं नारायण सेवा संस्थान पे। इनका उदयपुर स्थित दफ्तर तो काफी साधारण लगता है, पर इसको चलाने वाले अस्सी साल के कैलाश अग्रवाल जो काम करते हैं वो किसी तरह से साधारण नहीं कहला सकता। उन्होंने न जाने कितने लोगों का जीवन बदला है राजस्थान में। वो हर साल एक सामूहिक विवाह कार्यक्रम करते हैं जहां केवल विकलांग लोगों की शादियां होती हैं। शर्त है कि दोनों वर और वधू विकलांग हो ताकि एक दूसरे का सहारा बन सके। अक्सर तो वो ऐसे रिश्ते खुद कराते हैं, पर कभी जब कोई ऐसा जोड़ा होता है जो शादी नहीं कर पाता आर्थिक या पारिवारिक कारणों से, तो अग्रवाल अंकल उनकी भी मदद करते हैं। उनकी ये सलाह होती है कि दोनों लड़का और लड़की आत्मनिर्भर बने और फिर शादी का सोचें। और परिवार वालों को ये चेतावनी कि अगर जोड़ा एक दूसरे को जानता है और पसंद करता है तो फिर और कुछ मत देखो, बस आशीर्वाद दे दो। हमारी तरफ से अग्रवाल जी को शुभकामनाएं और उम्मीद है कि ऐसी संस्थाएं देश के हर राष्ट्र में बनाई जाएं।
एक मजेदार खबर पता चली है बैंगलोर से। यहाँ शफी चेरमू विलाया को फोन पे पता चला कि उसने पुरस्कार जीता है तमिल किताब के मलयाली रूपांतर के लिए। खुशी खुशी उसने अपने साथ काम करने वालों को बात बताई, पर कोई समझ ही नहीं पाया। वो मुस्कुराते हुए चुप हो गया। ईंट पत्थर उठाते हुए मजदूर कहाँ अपने साथी की बात पे ध्यान दे सकते हैं, वो भी काम करते वक्त। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे हो सकता है। हुआ यूं कि तीस साल पहले शफी अपने केरला के गांव से बैंगलोर आया था काम की तलाश में। उसे मलयालम में लिखना पढ़ना तो आता था, पर काम मिला सिर्फ एक चाय की दुकान में। वहां ज्यादातर ग्राहक तमिलनाडु से थे, तो शफी को उस भाषा में रुचि हो गई। उसने खुद को तमिल बोलना और पढ़ना लिखना सिखाया। बड़ा मजा आया, एक और भाषा में किताबें पढ़ने का मौका मिला। चाय की दुकान एक दिन बंद हो गई तो बगल में बन रही इमारत में मजदूरी शुरू कर दी। जब भी वक्त मिलता तो तमिल में कहानियां पढ़ता और फिर अपने दोस्तों को मलयालम में सुनाता। मौका मिला तो किताबों का रूपांतर करने लगा ताकि ज्यादा लोग कहानियों को पढ़ सकें। वो उसका शौक था। काम बढ़ता रहा, पर शफी ने मजदूरी नहीं छोड़ी। उसकी जरूरतें बहुत कम हैं, तो वो खुश है अपने काम और अपने शौक के साथ। और यहाँ हम अपने सपनों को टालते रहते हैं ये कह के कि वक्त नहीं मिलता। अब समय आ गया है आपके कुछ करने का। माना कि हम सब बोर हो गए हैं वही पहाड़ों या समंदर किनारे की छुट्टियों से, और साथ ही ऐश के लिए फ्लाइट्स लेते हुए थोड़ा बुरा लगता है कि हम पर्यावरण का कितना नुकसान कर रहे हैं। अब एक उपाय का मुझे पता चला है। कलकत्ता से चार घंटे दूर एक ऐसी जगह है जहां आपके जाने से पर्यावरण की मदद होगी। ये बेलून नामक एक इको विलेज है जो बहुत ध्यान से बनाया गया है। तन्मय घोष नामक एक फोटोग्राफर ने अध्ययन किया और फिर इस जगह को बनाया, जहां पर्यटकों के लिए कमरे बनाए गए हैं स्थानीय वातावरण और प्रकृति को ध्यान में रखकर। आप यहां चैन से कुछ दिन बिता सकते हैं और यहां रहने वालों के साथ जाकर फूल, पत्तों और पक्षियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ हो रहे गंजेटिक प्लेन की देखरेख के काम में भी सहायता कर सकते हो। उनकी वेबसाइट पे सारी जानकारी मिल जाएगी। तो अगली बार यहाँ या ऐसी किसी जगह पर जाना जहाँ सचमुच पैसों के सिवा आप और भी कुछ देकर आए। अब मैं shifamaitra विदा लेती हूँ। जल्द ही मिलते हैं। और अगर आप देश के बारे में कुछ और ऐसी खबरें, तस्वीरें या वीडियोस देखना चाहते हैं तो फेसबुक और पिंटरेस्ट पे गुड news इंडियंस नामक ग्रुप को फॉलो कर सकते हैं। इस तरह के और दिलचस्प पॉडकास्ट के लिए आप आई वी एम के ऐप पे या वेबसाइट पे जाइए या जहां से भी आप अपने पॉडकास्ट प्राप्त करते हैं हमें जरूर सुनिए। हम हर जगह मौजूद हैं।
I hope you enjoyed that show. We'd like to thank our sponsors this week, H D F C Life and Paytm Money. Also, just a very quick note, I would really appreciate it if you guys could fill out a really short survey on our website. It's on I V M podcast dot com slash survey. It's just a brand recognition survey for us to kind of work with the advertisers and give them some data. So it's a very short, less than one minute survey. Really appreciate your help in filling it out. And let me tell you a couple of things that you should check out this week. On I V M Likes, Alika, Antariksh and Sumit talk about some weird and bizarre shows and movies that they've seen. On Geek Fruit, Tejas and Dinkar just saw Pixar's new movie Onward. Tune in to find out what they thought of it. On the Empowering series, Zarina is joined by Rohit Taparia, Vice President of Isprava and Lohono Stays. They talk about the journey of an entrepreneur in the luxury home segment. On Paisa Vaisa, Anupam talks with Kalpen Parekh, President at D S P Mutual Fund, about various frameworks of mutual funds. On Absolutely Right, Aditi is joined by Rachel Lopez. They dive into her personality by analyzing her handwriting. Thanks and keep listening.
Janice, what do you think couples did before T V was invented?
I don't know, go for walks on the beach, long drives, fancy dinners, have more sex maybe?
But what did we do when we decided to move in together? We debated between the Chromecast and the Fire Stick.
We gave up on sleeping early so we could stay up watching true crime shows.
We got ourselves three cat babies.
And basically became the cutest couch potatoes around.
Okay then.
<laughs> In case you guys still haven't got it, we are a T V crazy, Netflix loving, binge watching Mister and Missus I'm Janice Sequeira.
I'm Anirudh Guha. And if like us, you snort T V for breakfast, lunch and dinner, this is the podcast for you.
Tune in every Thursday on the I V M Podcast app or wherever it is that you get your podcast from. This is and Missus Binge Watch.
Mister Binge Watch.